सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, इस वीडियो के अंतर्गत हम राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल का जो भारतीय संस्कृति और विरासत है कक्षा दस में, उसका चैप्टर नंबर चार का आगे का पार्ट पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में इस पार्ट के हमने जो मैंने है दो पार्ट बनाए हैं तो दो वीडियो इसके अपलोड हो चुके हैं। तो इस चैप्टर को आप पिछले दो वीडियो में देखें। अब इसके आगे वाला जो भाग है, जिसमें हम राजस्थान में धर्म और दर्शन के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले हमने जो भारत में धर्म और दर्शन के बारे में पढ़ा, जिसमें हमने जैन दर्शन है, बौद्ध दर्शन है और भक्ति आंदोलन है, जिसमें राजस्थान भारत के अंदर जो भक्ति आंदोलन के अंतर्गत जो जो भी संत हुए हैं, साथ में सूफी संप्रदाय के बारे में हमने पढ़ा है है ना, वो भारत के अंतर्गत हमने पढ़ा। लेकिन आज इस वीडियो के अंतर्गत हम राजस्थान में धर्म और दर्शन के बारे में पढ़ेंगे, जो कि इस चैप्टर के अंतर्गत दे रखा है। तो जिन भी विद्यार्थियों ने पिछला वीडियो नहीं देखा, वो इसी चैनल के ऊपर राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड का जो इंडियन कल्चर का जो वो बना हुआ है प्लेलिस्ट, वहाँ पर जाकर आप उन वीडियो को देख सकते हो। तो पढ़ते ही चैप्टर को आगे। तो राजस्थान में धर्म और दर्शन। तो राजस्थान में किस तरह से धर्म और दर्शन के जो है मान्यता रही है, किस तरह से धर्म और दर्शन की यहाँ पर स्थापना हुई, वो हम इस वीडियो के अंतर्गत देखेंगे। राजस्थान का जनजीवन ऐसी धार्मिक और दार्शनिक मान्यताओं और आस्थाओं के बहुरंगी ताने बांधे से गुथा हुआ है, जो इस भूभाग के अतीत, सांस्कृतिक इतिहास तथा वीर पूजा की भावनाओं में जन्मी है तथा पूरे देश की सांस्कृतिक धारा ने जिन्हें एक और समन्वित रूप भी दिया है। देखो, राजस्थान की जो जनजीवन है उसमें धार्मिक और दार्शनिक मान्यताएं और आस्थाएं बहुरंगी है और बहुरंगी ताना बाना गुथा हुआ मतलब कि यहाँ पर अन्य तरह की मान्यताएं हैं, अन्य तरह की देवी देवताओं की पूजा यहाँ पर की जाती है, ठीक है। और जो इसके इतिहास है, जो सांस्कृतिक इतिहास है, वीर पूजा है, है ना, यहाँ पर कई वीर हुए हैं राजस्थान के अंतर्गत, है ना, तो ये वीरों की जन्मभूमि भी कहलाती है। तो इसका पूरा इस देश में इस संस्कृति धारा ने जिन्हें एक और समन्वित रूप भी दिया है। भारत की धार्मिक परंपराएं वैदिक कालीन यज्ञ, त्याग आदि के कर्मकांडों, सोलह संस्कार, चार आश्रमों एवं चार पुरुषार्थों मान्यताओं पर आधारित है। राजस्थान में दस अवतारों की मान्यता में रामलीला, रासलीला तथा गंगा यमुना के प्रति श्रद्धा ने पर्याप्त योगदान दिया है। तो देखो, राजस्थान में जो है दस अवतारों की मान्यता है, जिसके अंतर्गत जैसे रामलीला है, रासलीला है तथा गंगा यमुना के प्रति श्रद्धा, इनको इन्होंने प्राप्त योगदान दिया है। राजस्थान में निर्गुण भक्ति की ज्ञान शाखा के प्रसार के फलस्वरूप अनेक संप्रदाय भी विकसित हुए। निर्गुण, निर्गुण का मैंने अपने पिछले वीडियो में इसका अर्थ बताया था, जो ऐसे संत महात्मा होते हैं जो कि भगवान को किसी आकार रूप में नहीं पूजते, ठीक है, वो ये मानते हैं कि भगवान का कोई आकार रंग रूप नहीं होता है, वो तो सर्वव्यापी है, है ना। तो उस ऐसे जो संत है, ऐसे भक्त है, उनको निर्गुण भक्त संत कहते हैं, जिनका वर्ण आगे किया जाएगा। इसके साथ ही राजस्थान के पड़ोसी राज्यों में चल रही धार्मिक परंपराओं और आंदोलन का प्रभाव भी पड़ा। अनेकों दर्शन और धर्म ने अपनी छाप राजस्थान की धरती पर छोड़ी। विभिन्न धर्मों की परंपरा यहाँ हजारों वर्ष से चली आ रही है। देखो, राजस्थान में अनेक धर्म और दर्शन आए हैं, ठीक है, तो उन्होंने भी अपनी कुछ छाप छोड़ी है यहाँ पर, और यहाँ पर विभिन्न धर्मों की परंपरा यहाँ हजारों वर्ष से चली आ रही है, फल फूल रही है और उसकी धार्मिक और दार्शनिक परंपराओं ने राजस्थान के इतिहास में विशेष उल्लेखनीय बना दिया है। यहाँ मोटे रूप से इन धार्मिक और दार्शनिक धाराओं का उल्लेख किया जा रहा है। देखो, कुछ धार्मिक और दार्शनिक धाराएं यहाँ पर आई, उसका उल्लेख यहाँ पर किया जा रहा है। देखो, इसको पढ़ने का हमारे क्या उद्देश्य है, जो आपके है तो उसमें जो भी आपका चैप्टर है उसमें पहले भारत के बारे में बता रखा है और फिर राजस्थान को शामिल कर रखा है। इस पाठ को पढ़ने के बाद आप राजस्थान के लोक धर्म की व्याख्या कर सकेंगे, वैष्णव धर्म का राजस्थान में प्रभाव को समझ सकेंगे, राजस्थान में लोक संप्रदायों की समीक्षा कर सकेंगे, संप्रदायों के मध्य अंतर को स्पष्ट कर सकेंगे, राजस्थान के लोक देवताओं की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे, लोक देवियों की जानकारी ले सकेंगे और राजस्थान के प्रमुख मेलों को समझ सकेंगे। तो हम राजस्थान में लोक देवी देवताएं हैं, है ना, राजस्थान में किस तरह के प्रमुख मेले भरते हैं, कौन से लोक संप्रदाय हैं यहाँ पर, है ना, उसके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। तो राजस्थान में विभिन्न संप्रदाय, तो पहला पॉइंट है कि राजस्थान में विभिन्न संप्रदाय। सनातनी परंपरा विविध धार्मिक परंपराओं और मान्यताओं में रची बची रची बसी एक इंद्रधनुषी सांस्कृतिक परंपरा है। सनातनी का मतलब होता है जो बहुत ही पुराने समय से, बहुत ही लंबे, बहुत ही कई अरसों से जो चली आ रही परंपरा है, जो कि विविध अलग अलग तरह के धार्मिक परंपरा और मान्यताओं में रची बसी एक इंद्रधनुषी संस्कृति की परंपरा हमारे राजस्थान की रही है। व्यापक परिभाषा के अनुसार लोक धर्म से तात्पर्य उन धर्म व दर्शनों से है जो इस भूमि में पैदा हुए और विकसित हुए। राजस्थान में धर्म की जड़ें बड़ी गहरी है जो सामान्य रूप से सर्वत्र फैली हुई है। पहला है राम सनेही संप्रदाय। देखो, राजस्थान में राम सनेही संप्रदाय भी हुए, इसके बारे में हम जानेंगे कि वैष्णव पंथ, राम सनेही संप्रदाय में क्या हुआ, वैष्णव पंथ। वैष्णव भक्ति के चार आर्य आचार्य प्रसिद्ध है। देखो, वैष्णव भक्ति के चार आचार्य प्रसिद्ध हैं जिन्होंने ब्रह्म सूत्रों पर अपने अपने भाष्य लिखकर अपने अपने धर्म चलाए। वैष्णव संप्रदाय का राजस्थान में बहुत प्रसार हुआ। रामानुज संप्रदाय की एक गद्दी जयपुर में गलता नामक स्थान में है। देखो, रामानुजाचार्य है तो रामानुज की एक संप्रदाय की एक गद्दी जो है, एक पीठ है, वो जयपुर में गलता जी नामक स्थान में है। इनकी परंपरा, इसकी परंपरा वहाँ से चली आ रही है। इस संप्रदाय का अनुसरण करने वाले रामानंद के रामानंद थे। देखो, इस परंपरा का अनुसरण, इस संप्रदाय का अनुसरण करने वाले कौन थे? रामानंद थे, जिनके कबीर शिष्य बने। इस संप्रदाय को मानने वाले राम की भक्ति पर वह रामलीला में विश्वास करते थे। वो किसमें विश्वास करते हैं? राम की भक्ति और रामलीला में वो विश्वास करते हैं।
अगला है वल्लभ संप्रदाय। राजस्थान में कृष्ण भक्ति परंपरा बहुत पुरानी है। राजस्थान में ब्रजमंडल का प्रभाव तभी से आने लगा जब दिल्ली की दिल्ली की मुगल सल्तनत से आमेर, जोधपुर आदि राजवंशों से संबंध स्थापित किए। देखो, राजस्थान में कृष्ण परंपरा बहुत पुरानी है, यानी कृष्ण भक्ति की जो परंपरा है वो यहाँ पर बहुत ही पुरानी रही है। राजस्थान में ब्रजमंडल यानी कि ब्रजमंडल मतलब कि जो श्री कृष्ण का गांव रहा है ब्रजमंडल, है ना, मथुरा है, ब्रज है, है ना, उनका प्रभाव तभी से आने लगा जब दिल्ली की मुगल सल्तनत से आमेर, जोधपुर आदि राजवंशों से संबंध स्थापित किए। आमेर आदि राजाओं ने वृंदावन जैसे स्थानों पर कृष्ण के मंदिर बनवाए। देखो, आमेर के राजाओं ने वृंदावन जैसे स्थानों पर क्या बनाए? कृष्ण के मंदिर बनवाए और कृष्ण भक्ति के आचार्यों से श्रद्धा दिखाई। 10 फरवरी सोलह को सिहाड़ गांव में वल्लभाचार्य के आराध्य श्रीनाथ जी का स्थान स्थापित किया गया। राजस्थान में वल्लभाचार्य के पुत्र गुसाई विठ्ठलनाथ जी के सात उत्तराधिकारियों ने अपने अपने आराध्य के नाम पर स्थान स्थापित किए थे। इसमें अधिकांश पीठ राजस्थान में है। प्रथम पीठ मथुरेश जी का है। प्रथम पीठ कौन सा है? मथुरेश जी का, जो कि कोटा में। तो प्रथम पीठ किसका है? मथुरेश जी का है, जो कहाँ पर है? कोटा में। द्वितीय विठ्ठलनाथ जी का है, जो कि द्वारका द्वार नाथ द्वारा में, जो कहाँ पर है? नाथ द्वारा में है। द्वितीय किसका है? विठ्ठलनाथ जी का, जो कि कहाँ पर है? नाथ द्वारा में है। तृतीय द्वारिकाधीश जी का है, जो कि नाथ द्वारा के निकट ही कांकरोली में है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि कौन सी पीठ कहाँ पर है। तो तृतीय कहाँ पर है? द्वारिकाधीश जी का है, जो कि कहाँ पर है? नाथ द्वारा के निकट ही कांकरोली में है। चौथा गोकुलनाथ जी का है, जो कि गोकुल में है। आजकल छठी पीठ जो बालकृष्ण जी की है, सूरत गुजरात में स्थित है। पांचवें और सातवें पीठ के आचार्य अपने आराध्यों की मूर्तियां लेकर आमेर आए थे, जहां से अनेक वर्ष रहे भी हैं, किंतु बाद में पंचम तथा सप्तम स्वरूप बीकानेर होते हुए कामन आ गए। इस संप्रदाय में बाल भाव की उपासना पर बल दिया गया। बाल भाव मतलब जो भगवान का बाल रूप है उसकी ही उपासना पर क्या दिया गया? बल दिया गया। तो कौन सी आ, कौन सी पीठ कहाँ पर आई है, है ना, वो आपको ध्यान रखना है। अगला है निम्बार्क संप्रदाय। वैष्णव धर्म में एक प्रमुख संप्रदाय आचार्य निम्बार्क का है। तो वैष्णव धर्म में एक प्रमुख संप्रदाय किसका है? आचार्य निम्बार्क का, जिसकी प्रमुख पीठ भी आज किशनगढ़ अजमेर के पास सलेमाबाद ग्राम नामक ग्राम में है। तो देखो इसकी पीठ कहाँ पर है? आज जो है अजमेर में, किशनगढ़ अजमेर के पास में जो अजमेर है, अजमेर में किशनगढ़ नामक स्थान है, उसके पास में सलेमाबाद नामक गांव है, वहाँ पर निम्बार्क संप्रदाय की पीठ है। इस संप्रदाय का प्रचार वृंदावन में हुआ, जहाँ हरिव्यास देवाचार्य जी ने पीठों का सुनियोजन पुनर्गठन कर बारह शिष्यों को प्रचार प्रसार का दायित्व दिया। उन्होंने क्या किया? उन्होंने पीठों का सुनियोजित किया, यानी पीठों की स्थापना की, पुनर्गठन किया, उसके बाद बारह शिष्यों को क्या किया? प्रचार करने का दायित्व दिया। वर्तमान में उदयपुर में भी निम्बार्क पीठ है।
तथा जयपुर में भी है। इस संप्रदाय में राधा को कृष्ण की प्रेमिका माना गया है और युगल स्वरूप की पूजा की जाती है। देखो निम्बार्क संप्रदाय में क्या होता है, इस पहली बात तो इसकी पीठ कहाँ पर है, इसकी पीठ कहाँ पर है, अजमेर, किशन किशनगढ़ अजमेर के पास सलीमाबाद गाँव में है, है ना। और इसमें क्या माना जाता है कि राधा को कृष्ण की प्रेमिका माना जाता है और दोनों युगल रूप में राधा कृष्ण की यहाँ पर पूजा की जाती है। अगला है गौड़ीय संप्रदाय। चार भक्ति प्रवर्तक आचार्यों के अतिरिक्त गौड़ीय संप्रदाय के प्रवर्तक गौरांग महाप्रभु चैतन्य की भक्ति धार ने राजस्थान की संस्कृति पर भरपूर प्रभाव डाला है। अकबर के काल में राजस्थान सहित समस्त उत्तर भारत में इसका प्रसार हुआ। जयपुर के राजा मानसिंह प्रथम ने पंद्रह सौ तिरानवे में राधा गोविंद देव मंदिर बनवाया। देखो जयपुर में राजा मानसिंह प्रथम ने पंद्रह सौ तिरानवे में राधा गोविंद देव जी का क्या बनाया, मंदिर बनाया। राधा गोविंद देव जी को 1770 में जयपुर आमेर में लाया गया, जिसे बाद में सवाई जयसिंह ने समय सवाई जयसिंह के समय गोविंद देव जी को राजमहलों में मंदिर बनाकर स्थापित किया गया। इस संप्रदाय के व्यापक प्रसार के कारण सत्रहवीं सदी से लेकर आज तक चैतन्य संप्रदाय की कृष्ण भक्ति की धारा का प्रभाव राजस्थान में विशेषकर जयपुर और करौली के क्षेत्र में देख पर पड़ा है। जयपुर और करौली में जो है कृष्ण भक्ति की धारा का प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ा है और यहाँ पर कृष्ण की भक्ति का जो जगह जगह के मंदिर स्थापित किए गए हैं। अब देखो यहाँ पर बताया गया है कि जयपुर के राजा मानसिंह प्रथम ने पंद्रह सौ तिरानवे में क्या लेके आए ये राधा गोविंद देव जी का मंदिर उन्होंने बनवाया था, ठीक है। और राधा गोविंद देव जी के मंदिर को सत्रह सौ सत्तर में जयपुर आमेर में लाया गया, जिसे बाद में सवाई जयसिंह ने उनके समय में गोविंद देव जी की जो मंदिर है तो गोविंद देव जी की राजमहलों में मंदिर बनाकर स्थापना की गई है। अगला है निर्गुण संप्रदाय। निर्गुण सगुण भक्ति की इन धाराओं ने एक और राजस्थान को सींचकर यहाँ की संस्कृति में जिस प्रकार माधुर्य बिखेरा, उसी प्रकार निर्गुण भक्ति के अनेक संप्रदाय यहाँ विकसित हुए, जिन्होंने भक्ति के स्थान पर ज्ञान और आचरण पर बल दिया। निर्गुण भक्ति अथवा ज्ञान मार्ग की बेल कहीं बाहर से लाकर यहाँ नहीं लगाई गई, बल्कि यहाँ की मिट्टी से ही उपजी है। विष्णु संप्रदाय। देखो निर्गुण भक्ति के अंदर क्या आया, अभी हमने सगुण के बारे में पढ़ा, अब निर्गुण भक्ति में आया पहला विष्णुई संप्रदाय। विक्रम संवत, इसका मतलब है विक्रम संवत 1508 में जम्बोजी का जन्म नागौर के निकट ग्राम पयासर में हुआ। उन्होंने इन्होंने उन्नीस उपदेश उनतीस उपदेशों में से एक ऐसा संत संप्रदाय चलाया। तो उन्होंने क्या किया, उनतीस उपदेश दिए। तो उनतीस उपदेशों में से एक ऐसा संत संप्रदाय चलाया जिसमें सत्य व सदाचार प्राप्त कर निर्गुण निरंजन को भेजने के मार्ग, योग मार्ग, जीवन रक्षा मार्ग, जाति पाति के भेद की अमान्यता की स्थापना की। इनके उनतीस उपदेशों के कारण ही विष्णोई कहा गया। तो इनको उनतीस उपदेशों के कारण क्या कहा गया, उनतीस के कारण ही, उनतीस उपदेश के कारण ही इनको क्या कहा गया, विष्णोई कहा गया। ये संप्रदाय बाद में वृक्ष व जीव की रक्षा, उन्हें न कटने देने के लिए प्राणों तक को न्योछावर कर, करने का प्रण लिया। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया, वृक्षों की और जीवों की रक्षा की, ठीक है, और उनको न कटने देने के लिए अपने प्राणों को भी न्योछावर कर देने का उन्होंने प्रण लिया। अगला है दादू संप्रदाय।
दादू जी का राजस्थान में बड़ा महत्व है। इन्होंने निर्गुण भक्ति अर्थात ब्रह्म की उपासना के आदि उपदेश दिए। इन्होंने मूर्ति पूजा, भेदभाव, आडंबर का विरोध तथा ज्ञान मार्ग का अनुसरण करते हुए गुरु की कृपा से निराकार की उपासना पर बल दिया। सांभर के अंतर्गत नरेना ग्राम में इन्होंने संवत 1660 में शरीर त्यागा। वहाँ इस पंथ का प्रमुख पीठ स्थित है। दादूपंथी संतों की वाणी राजस्थान की सांस्कृतिक परंपरा का प्रतिनिधित्व करती है, जिसमें राजस्थानी, ब्रज, हरियाणवी बोलियों का पुट मिलता है। अगला है जसनाथी संप्रदाय। मध्यकाल में नाथ पंथ के से प्रभावित होकर ज्ञान मार्गी संप्रदाय में एक जसनाथी संप्रदाय भी राजस्थान की भूमि पर उपजा। देखो, मध्यकाल में नाथपंथी, जो भी नाथ संप्रदाय होता है, नाथपंथी होते हैं, नाथ पंथी यानी कि रास्ते को या रास्ता, तो नाथपंथी से प्रभावित होकर ज्ञान मार्गी संप्रदाय में एक जसनाथी संप्रदाय भी राजस्थान की भूमि पर उपजा। जाट वंश में जन्मे जन्मे जाट वंश में जन्मे जसनाथ ने गोरखनाथ से दीक्षा ली। दीक्षा यानी कि गोरखनाथ से उन्होंने अपनी शिक्षा ग्रहण की, तपस्या करके योगी कहलाए। और क्या कहलाए? योगी कहलाए। चौबीस वर्ष की आयु में निर्वाण प्राप्त किया। इनके शिष्यों में हारोजी, हंसोजी, रुस्तम जी उल्लेखनीय हैं। इन संतों ने फुटकर वाणियों लिखी। उन्होंने क्या लिखी? फुटकर वाणियाँ लिखी। इन पंथ की, इस पंथ की छत्तीस नियमों की आचार संहिता है। इसके अनुयायी गले में काली ऊन का धागा बांधते हैं और भूगर्भ भूगर्भ समाधि लेते हैं, यानी भूगर्भ में समाधि लेते हैं, जमीन में समाधि लेते हैं और काले रंग का धागा अपने गले में, ऊनी धागा अपने गले में बांधते हैं। अगला है राम स्नेही संप्रदाय। इस नाम से चार संप्रदाय राजस्थान में चल रहे हैं। पहला है सीथल हरिरामदास जी, जो कि सीथल के अंदर है, ठीक है, राम स्नेही संप्रदाय। दूसरा है खेड़ापा रामदास जी, रेन दरियाव जी, शाहपुरा रामचरण जी। इस पंथ में भी वैराग्य सदगुरु से दीक्षा लेकर विशुद्ध आचार व साधना द्वारा मुक्ति प्राप्ति का मार्ग प्रमुख लक्ष्य है। इस संप्रदाय में रामदास जी प्रसिद्ध संत हैं। तो ये आपको नाम याद आपको रखने हैं कि खेड़ापा संप्रदाय किसके द्वारा रचित है, है ना, किसके द्वारा चलाया गया है, तो रामदास जी द्वारा है, रेण है, दरियाव जी है, शाहपुरा राम रामचरण जी है, है ना, सीतल हरि रामदास जी है। और इसमें प्रसिद्ध संप्रदाय में जो प्रसिद्ध संत कौन से हुए? रामदास जी रहे हैं। इसके अतिरिक्त राजस्थान में लालदास जी संप्रदाय, परिणामी संप्रदाय, निरंजनी संप्रदाय, आर्य समाजी चिंतन आदि लोक धर्मों की परंपरा रही है। अब ये कुछ पाठ के प्रश्न दे रखे हैं, जैसे कि राजस्थान के प्रमुख संप्रदायों का राजस्थान के प्रमुख संप्रदायों का नाम लिखिए। तो इसका आंसर है कि राजस्थान के प्रमुख संप्रदाय कौन कौन से हुए हैं, जैसे कि राम रामानंदी संप्रदाय है, वल्लभ संप्रदाय है, निम्बार्क संप्रदाय है, गौड़ी है, दादू और अन्य संप्रदाय है, जिसके बारे में हमने इसे पढ़ा है। प्रश्न संख्या दो है, भक्ति की दो धाराओं के नाम बताइए। तो हमने पढ़ा सगुण और निर्गुण, ये दो धाराएं हैं, सगुण और निर्गुण। प्रश्न संख्या तीन है, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ स्थित है? तो हमने पढ़ा था सुलेमाबाद, जो कि सलेमाबाद है, किशनगढ़ अजमेर में इसकी पीठ स्थापित है।
प्रश्न संख्या चार, वल्लभ संप्रदाय की भक्ति परंपरा कौन सी है? तो हमने देखा था कि जो वल्लभ संप्रदाय के जो भक्त है वो कृष्ण की भक्ति करते हैं। जम्बोजी का जन्म राजस्थान के किस जिले में हुआ? तो इसका जन्म नागौर जिले में हुआ है। नरेना किस संप्रदाय के कारण लोकप्रिय है? तो ये विष्णु संप्रदाय के कारण क्या है? लोकप्रिय है। सॉरी, नरेना जो है दादू संप्रदाय के कारण, किसके कारण लोकप्रिय है? दादू संप्रदाय के कारण ये लोकप्रिय है। प्रश्न संख्या सात है, उनतीस उपदेश किस संप्रदाय से संबंधित है? तो हमने पढ़ा उनतीस जो उपदेश है वो विश्नोई संप्रदाय से संबंधित है, इसीलिए उनका नाम विश्नोई पड़ा था। अगला प्रश्न है, जसनाथ जी का संबंध किस जाति से है? तो जसनाथ जी जाट वंश के जाट जाति से थे। अब हम देखेंगे लोक देवता। बच्चों, आपने यह कहावत तो अवश्य सुनी होगी, चमत्कार को नमस्कार। सचमुच मानव आदिकाल से चमत्कारपूर्ण शक्तियों की पूजा करता चला आ रहा है। भक्त उसके लोक देवता उत्कृष्ट कार्यों के लिए उनको याद करते रहे हैं, आराध्य आराधना करते हैं तथा उनके त्याग परोपकारी कृत्यों के कारण उन्हें महापुरुष मानते हुए देवता के रूप में उनकी पूजा करते हैं। देखो, लोक देवता क्या होते हैं? ऐसे देवता यानी ऐसे महान पुरुष जो लोगों के बीच में प्रसिद्ध रहे हैं, जिन्होंने लोगों के लिए कल्याण का कार्य किया है, अच्छा कार्य किया है, है ना, और उन्होंने कुछ चमत्कार भी दिखाए हैं। ठीक है, तो आज वो लोगों के बीच में पूजनीय रहे हैं। हाड़ मास का ऐसा मानव समाज को प्रेरणा देता है, इसलिए समाज उसे स्वीकार करता है। सदियों पुरानी ये परंपरा समाज की प्रत्येक जाति एवं वर्ग में पाई जाती है। तो प्रत्येक जाति है, प्रत्येक वर्ग है, उसमें कोई ना कोई ऐसे लोक देवता लोगों के बीच में जो प्रसिद्ध देवता है वो हुए हैं, जो लोगों में से ही निकल के आए हैं। ठीक है, जो एक साधारण मनुष्य थे जिन्होंने कुछ अच्छे कार्य किया, उन्होंने कुछ चमत्कार दिखाए, है ना, तो वो महापुरुष के रूप में लोगों के बीच में पूजे जाने लगे। इन्हीं को लोक देवता देवता देव सॉरी इन्हीं को लोक देवता कहकर पुकारा जाता है। हिंदू लोक देवताओं को पूजते हैं तो मुसलमान पीर पैगंबरों की इबादत इबादत करते हैं। राजस्थान में कई लोक देवताओं की पूजा करने की परंपरा मध्य युग से ही चली आ रही है। इस बिंदु के अंतर्गत हम कुछ प्रसिद्ध लोक देवताओं का अध्ययन करेंगे। पहला है गोगा जी। ठीक है, तो पहले हम गोगा जी के बारे में पढ़ेंगे। राजपूताने राजपूतों के चौहान वंश के ऐतिहासिक महापुरुष का जन्म पंद्रहवीं शताब्दी में बीकानेर संभाग के ददेरवा गांव में हुआ। तो गोगा जी का जन्म कहाँ हुआ? ये कौन से वंश के थे? राजपूत में चौहान वंश के थे। इस महापुरुष का जन्म पंद्रहवीं शताब्दी में बीकानेर संभाग के ददेरवा गांव में हुआ। उस समय ददेरवा गांव शीशमढ़ी के नाम से जाना जाता था। वर्तमान हनुमानगढ़ जिले के नोहर कस्बे में 10 किलोमीटर दूर गोगामेड़ी गांव है, जहां गोगा जी की समाधि है। तो पूछा जाए गोगा जी की समाधि कहाँ है? तो गोगामेड़ी में है। भाद्रपद की नवमी नवमी के दिन भक्तगण बड़ी श्रद्धा से पूछते हैं, यह भव्य मेला लगता है। तो गोगा जी का मेला कब लगता है? भाद्रपद की नवमी के दिन यहाँ पर मेला लगता है। गोगा जी जन्म से ही साहसी व वीर पुरुष थे।
इन पर गोरखनाथ की असीम कृपा थी। ग्रामीण उन्हें सांपों के देवता के रूप में पूजते हैं, क्योंकि गोगा जी ने ही किसानों के बैलों की रक्षा सांपों से की है, ये सांपों से की थी। गोगा जी की मान्यता राजस्थान के अलावा हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश में फैली हुई है। तो यहाँ इन राज्यों में भी गोगा जी पूजे जाते हैं। इनका संबंध खेजड़ी के पेड़ से माना जाता है। इनकी छड़ी की पूजा होती है। इन्हें हिंदू और मुसलमान दोनों धर्मों के लोग बड़ी श्रद्धा से पूजते हैं। गोगा मेड़ी को पवित्र स्थान माना जाता है। अगला है तेजाजी। बारहवीं शताब्दी के ऐतिहासिक पुरुष तेजाजी भी लोक देवता थे। इन्हें सांपों के देवता के रूप में राजस्थान के लोग पूजते हैं। ये मारवाड़ व अजमेर संभाग में लोकप्रिय हैं। जाटों के आराध्य देव तेजाजी की मान्यता परम गोरक्षा एवं गायों के मुक्तिदाता व काला व बाला के देवता एवं कृषि कार्यों के उपकारक देवता के रूप में हैं। देखो गोगा जी के क्या मान्यता है, गोगा जी किस नाम से और जाना जाता है कि परम गोरक्षक माना जाता है, गायों के मुक्तिदाता गोगा जी सॉरी तेजाजी को कहा जाता है। तो तेजाजी को जाटों के आराध्य देवता रहे हैं ये, ठीक है, और इनको परम गोरक्षक के रूप में माना जाता है, गायों के मुक्तिदाता के रूप में पूजा जाता है, काला व बाला के देवता के रूप में माना जाता है, कृषि कार्य के उपकारक देवता के रूप में तेजाजी को पूजा जाता है। तेजाजी ने लाछा गुर्जर की गायों को मेवों से छुड़वाते हुए प्राण त्याग दिए थे। इनकी याद में प्रतिवर्ष भाद्र सुदी दशमी तेजा दशमी को ब्यावर में तेजा चौक में तेजा मेला भरता है। तो देखो इनकी याद में प्रतिवर्ष भाद्रपद की सुदी दशमी यानी भाद्रपद की कृष्ण दशमी को, सुदी दशमी मतलब कृष्ण दशमी को ब्यावर में तेजा चौक में इनका मेला भरता है। अगला है पाबूजी, जो कि ऊँटों के देवता के रूप में प्रसिद्ध है। चौदहवीं शताब्दी में राठौर जाति में पाबूजी का जन्म फलोदी गांव में हुआ। कब हुआ उनका जन्म? फलोदी गांव में हुआ। कहाँ पर हुआ? फलोदी गांव में। कौन से जात, कौन सी जाति में हुआ? राठौर जाति में, राजपूत में राठौर जाति है, वहाँ पर उनका जन्म हुआ। उस समय फलोदी का नाम कोलूमंड था। पाबूजी ऊँटनी पर सवार होकर पड़ोस के गांव में घूमते फिरते थे। पाबूजी को लक्ष्मण का अवतार माना जाता था। मोस्ट फैक्ट है, पूछा जाए कि लक्ष्मण का अवतार किसे माना जाता था, तो आंसर है पाबूजी को, जिनका चिन्ह भाला है। शादी में फेरों के बीच उठकर देवल बाई चारनी की गायों को अपने बहनोई जायल नरेश जीवराव खींची से छुड़ाते समय वीर गति को प्राप्त हुए। पाबूजी को ऊँटों का देवता व प्लेग रक्षक देवता के रूप में भी पूजा जाता है। इनके जीवन चरित्र पर प्रकाश डालने वाले ग्रंथ पाबू प्रकाश की रचना मोरजी आशिया ने की थी। देखो इनके पाबू जी के जीवन पर एक ग्रंथ लिखा गया जिनका नाम है पाबू प्रकाश। किसने लिखी? इनकी रचना मोरजी आशिया ने की थी। इनका मेला प्रतिवर्ष चैत्र अमावस्या को कोलूमंड जोधपुर में भरता है। कहाँ भरता है? कोलूमंड जोधपुर में इनका मेला भरता है। अगला है रामदेव जी। रामदेव जी ने रामदेव जी के गुरु बालीनाथ जी यानी बालकनाथ थे। इनका जन्म पोकरण कस्बे के मूल निवासी अजमल अजमाल नामक तंवर राजपूत घर में हुआ था। यानी कि इसका इनका जन्म कहाँ हुआ? अजमाल जी के घर में हुआ। इन्हें विष्णु का अवतार माना जाता है। तो रामदेव जी को किसका अवतार माना जाता है? विष्णु का अवतार। और पाबू जी को लक्ष्मण का अवतार माना जाता है। लोक देवता के साथ कवि रामदेव जी ने चौबीसी वाणियों की वाद रचना की। तो देखो लोक देवता के साथ साथ तो है ये लोक देवता के रूप में तो पूजे जाते हैं, लेकिन इनके साथ इन्होंने क्या किया, रामदेव जी ने ये कवि भी रहे हैं तो उन्होंने चौबीस वाणियों की वाद्य रचना भी की तथा सांप्रदायिक सद्भावना के प्रतीक रामदेव जी का मेला जैसलमेर ज़िले में, ज़िले के रामदेवरा यानी रुणेचा में भाद्र शुक्ल द्वितीया से एकादशी तक भरता है। कामड़ जाति की विवाहित महिलाएँ तेरह ताली नृत्य करने की परंपरा रखती है। अब यहाँ पूछा जाए कि रामदेव जी के मेले में कौन सा नृत्य किया जाता है तो ये तेरह ताली नृत्य किया जाता है। और तेरह ताली नृत्य कौन करता है? तो कामड़ जाति की जो विवाहित महिला होती है वो तेरह ताली नृत्य करती है। या फिर तेरह ताली नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? तो रामदेव जी का, रामदेव जी रामदेवरा रुणिचा में प्रसिद्ध है। तो रामदेव जी का मेला कब भरता है? भाद्र शुक्ल द्वितीया से एकादशी तक भरता है। अगला है देवनारायण जी। इनका जन्म गोठा गडावता आसिंद भीलवाड़ा में लगभग बारह सौ ईस्वी में हुआ। इनके बचपन का नाम उदय सिंह था। आयुर्वेद के ज्ञाता देवनारायण जी गुर्जर समाज के देवता है। तो ये कौन से समाज के देवता? गुर्जर समाज के। देवनारायण जी के तीन अन्य धर्म देवधाम जोधपुरिया टोंक, देवमाली अजमेर तथा देव डूंगरी चित्तौड़गढ़ है। इनका मेला भाद्रपद सप्तमी, इनका मेला कब लगता है? भाद्रपद सप्तमी को भरता है। इनका इनका अलावा राजस्थान के अन्य, देखो इनके अलावा जो हमने राजस्थान में लोक देवता के बारे में पढ़ा तो इनके अलावा राजस्थान में अन्य लोकप्रिय देवताओं में हड़बूजी, मेहाजी मांगलिया, वीर कल्लाजी, मल्लीनाथ जी, तल्लीनाथ जी और इलोजी आदि शामिल है। अब इससे संबंधित कुछ प्रश्न है तो ये लोक देवता के बारे में तो जो सीधे सीधा दे रखा है उसमें इतना कुछ समझाने का था नहीं है ना, बस उनका जन्म कहाँ हुआ था, किसका अवतार उनको माना जाता है, वो किस वजह से प्रसिद्ध है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। पहला प्रश्न, राजस्थान में लोक लोक देवता की पूजा परंपरा कौन से युग से प्रारंभ की गई? तो ये मध्य युग से ही प्रारंभ हो गई थी। दूसरा प्रश्न है, गोगा जी का जन्म कौन से गांव में हुआ? तो ददेरवा गांव में हुआ था। तीसरा प्रश्न है, गोगा जी का मेला कब भरता है? तो ये जो है भाद्रपद की नवमी को भरता है। चौथा प्रश्न है, ब्यावर के तेजा चौक में किस लोक देवता का मेला लगता है? तो ये तेजा जी का मेला लगता है। पांचवा प्रश्न है, विष्णु का अवतार किस लोक देवता को माना जाता है? तो ये रामदेव जी को माना जाता है। प्रश्न संख्या छः, गुर्जर जाति के मुख्य लोक देवता कौन है? तो ये देवनारायण जी हैं। प्लेग रक्षक देवता किस देवता को कहा गया है? तो हमने पढ़ा ये पाबू जी को कहा गया है। अगला है लोक देवी। तो अभी हमने लोक देवता के बारे में पढ़ा, अब हम लोक देवी के बारे में जानेंगे। राजस्थान में लोक देवताओं के साथ साथ लोक देवी का भी प्रमुख स्थान है। राज्य के विभिन्न भागों ऐसी देवियां हैं जिनका बड़ी श्रद्धा के साथ पूजा जाता है। अधिकांश देवियां किसी न किसी समाज की कुल देवी के रूप में प्रसिद्ध है। इस अध्याय में कुछ प्रमुख देवियों की चर्चा भी की जा रही है। तो ये जो लोक देवियाँ है वो किसी न किसी वंश की लोक देवी यानी आराध्य देवी के रूप में पूजी जाती है या कुल देवी के रूप में पूजी जाती है ना। तो कुल देवी के रूप में मतलब कि वो उनकी कुल की देवी है, उसके रूप में वो पूजी जाती है। तो पहला है करणी माता।
चूहों की देवी के नाम से मशहूर करणी माता का मंदिर देशनोक बीकानेर में स्थित है। सुआप गांव जोधपुर में महाजी चारण के घर में जन्मी करणी जी के बचपन का नाम रिद्दूबाई था। देशनोक में करणी माता का मंदिर उन्नीसवीं शताब्दी में राव राजा जय सिंह ने स्थापना की थी। बाद में इनका वर्तमान स्वरूप महाराजा सूरज सिंह ने किया। करणी माता का मेला प्रतिवर्ष चैत्र व अश्विन नवरात्रों में भरता है। तो चैत्र और अश्विन के जो नवरात्रे होते हैं वहाँ करणी माता का मेला भरता है। अगला है केला देवी। केला देवी का मंदिर करौली जिले में है। तो क से करे केला देवी का कर, कर, जो मंदिर है वो करौली जिले से इसे याद रख सकते हो ना। करौली के यदुवंश की कुलदेवी यानी यदुवंश यानी यादवों की कुलदेवी केला देवी के मंदिर के में प्रतिवर्ष चैत्र शुक्ल अष्टमी को मेला भरता है। यहाँ लंगूरे नृत्य व गीत गाया जाता है। तो यहाँ पर क्या गाया जाता है? लंगूरे नृत्य किया जाता है और गीत गाया जाता है। मंदिर के सामने बोहरा भक्त की छतरी भी स्थित है। तो पूछा जाए बोहरा भक्त की सब छतरी है ना कौन से कुल दे, लोक देवी के मंदिर के सामने स्थित है, तो आप बता सकते हो केला देवी, जो कहाँ पर है? करौली में है। अगला है जीण माता। जीण माता चौहानों की कुल देवी तथा शेखावाटी क्षेत्र की लोक देवी मानी जाती है। इन्हें मधुमक्खियों की देवी के नाम से जाना जाता है। इनका जन्म दादू गांव में हुआ था। इसके मंदिर का निर्माण पृथ्वीराज चौहान प्रथम के समय हट्टट द्वारा हर्ष की पहाड़ी रेवासा सीकर पर करवाया गया। तो ये कहाँ पर है, किसने करवाया? पृथ्वीराज चौहान ने करवाया। प्रथम ने, पृथ्वीराज चौहान प्रथम ने करवाया और हट्टट द्वारा हर्ष की पहाड़ी यानी रेवासा सीकर ये जगह का नाम है पर करवाया गया। यह प्रतिवर्ष चैत्र अश्विन के नवरात्रों में मेला लगता है। अगला है इन देवियों के अतिरिक्त प्रमुख अन्य आराध्य देवियों की पूजा राजस्थान में होती है। इनमें से है आई माता जो बिलाड़ा जोधपुर में है, शाकंभरी माता जो उदयपुर वाटी झुंझुनू में है, त्रिपुरा सुंदरी तलवाड़ा बांसवाड़ा में है, आशापुरा माता जो कि सोनगरा चौहानों की कुलदेवी है, जिलारी माता बहरोड में है, नारायणी माता बरवा डूंगरी में है, तनोट माता थार की वैष्णो देवी तथा सेना की देवी के रूप में माना जाता है, आवड़ माता, स्वांगिया माता, चौथ माता, ब्राह्मणी माता और दधिमती माता आदि है। राजस्थान में लोक संत महिलाएं भी हुई हैं, जिसमें रानाबाई व मीराबाई प्रसिद्ध है। देखो लोक संत महिलाएं जो आ, संत रही है, महिला संत रही है, जिसमें कि रानाबाई और मीराबाई प्रसिद्ध है। तो मीराबाई के बारे में अपने पढ़ा भी है। इनके अलावा समान बाई, कर्माबाई, भूरीबाई, गौरीबाई आदि भी है। अब इससे संबंधित कुछ प्रश्न हैं, जैसे कि पूछा जाए कि चूहों की देवी किसको कहा जाता है? चूहों की देवी करणी माता को कहा जाता है। दूसरा प्रश्न है केला देवी करणी माता की कुल, केला देवी जो है यदुवंश की कुल देवी है। तो केला देवी किसकी देवी है? यदुवंश की कुल देवी है। जीण माता को मधुमक्खी की देवी के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर क्या आएगा? मधुमक्खी की देवी के नाम से भी जाना जाता है। तिलवाड़ा बांसवाड़ा में त्रिपुरा सुंदरी माता का मंदिर स्थित है। देशनोक में करणी माता का मंदिर है। तो इस तरह से प्रश्न है। तो अभी हमने इस पाठ के अंदर जो सीखा है कि राजस्थान में ये कुछ सीखा है पाठ, ये थोड़ा शॉर्ट में बता रखा है।
अब ये पाठ से संबंधित कुछ प्रश्न दे रखे हैं, जो कि इस पाठ के जैसे राजस्थान के बारे में हमने पढ़ा, राजस्थान में धर्म और दर्शन के बारे में, इसके प्रश्न यहाँ पर है। जी पहला प्रश्न है, वैष्णव धर्म के प्रमुख संप्रदायों का विवेचन कीजिए, तो हमने वैष्णव धर्म के बारे में पढ़ा है। निर्गुण संप्रदाय का उल्लेख कीजिए, प्रमुख लोक देवता का वर्णन कीजिए। चौथा है राजस्थान की लोक देवियों के बारे में बताइए और पांचवा है रामदेव जी का मूल्यांकन कीजिए कि रामदेव जी के बारे में आपको बताना है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है, आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।